नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। पहचान लो इस अद्भुत जड़ी बूटी को। जी हाँ दोस्तों, इस जड़ी बूटी को आपने अवश्य ही कहीं ना कहीं देखा होगा, ज़रूर देखा होगा, लेकिन इसके गुण और फायदे से अनजान होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो खास है क्योंकि आज हम इस अनजान जड़ी बूटी के बारे में आपको बताएंगे और इसके गुण और फायदे की बात करेंगे। तो पहचान लीजिए, इस वीडियो को अच्छी तरह से देखिए। ये जंगली वृक्ष इतना बेहतरीन गुणों से भरपूर होता है कि इसके फायदे जानकर आप चौंक जाएंगे। पहले के ज़माने के लोग इस वृक्ष के फलों का उपयोग कपड़े धोने के लिए किया करते थे। इस वृक्ष का नाम है Hingot. जी हाँ दोस्तों, इसे Hingot के नाम से जानते हैं। अगर आपको इस प्रकार के पेड़ पौधों की जानकारी में इंटरेस्ट है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल घंटा दबाइए और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे, क्योंकि इस प्रकार की वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती है। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं Hingot वृक्ष के बारे में विस्तार से। Hingot का एक साधारण सा वृक्ष होता है, 10 से 20 फीट तक ऊंचा। ये वृक्ष भारत के पश्चिमी भागों में, राजस्थान, गुजरात, पंजाब, महाराष्ट्र के इलाकों में, गर्म प्रदेशों में पाया जाता है। दोस्तों ये साधारण सा दिखने वाला पेड़ इतना चमत्कारिक होता है कि इसका प्रयोग करने से मोटापा बर्फ की तरह पिघल जाता है। इसके अलावा भी ये अनेक प्रकार के औषधीय गुणों से भरपूर होता है, लेकिन इसकी जानकारी आम लोगों को नहीं होती। Hingot का कांटेदार साधारण सा एक वृक्ष होता है जो 10 से 20 फीट तक ऊंचा और सीधा बढ़ता है। इसके पत्तों का आकार अंडाकार होता है और ये दिखने में जवा साग के पत्तों के समान ही दिखाई देते हैं। इस पर अंडाकार फल लगता है जो शुरुआती दौर में हरे रंग का और पकने के बाद पीले रंग का हो जाता है। इसकी छाल के नीचे गुद्दा होता है और इसमें खजूर के समान सख्त बीज होता है। इसके बीजों का भी पाताल यंत्र से तेल निकाला जाता है और इसका भी उपयोग औषध कार्य में किया जाता है। Hingot के पूरे वृक्ष को इसकी जड़, छाल, तना, पत्ते और छाल, इन सबको औषधीय कार्यों में लिया जाता है। ये लगभग पूरे भारत में बंजर जमीन में उत्पन्न होता है। ज़्यादातर भारत के पश्चिमी भागों में देखा जाता है। इंगुदी, तेलपला, दीर्घकंटा और तापस वृक्ष इसका संस्कृत नाम है। गुजराती में इंगोरियो कहते हैं और मराठी में हिंगणा से पहचानते हैं। हिंदी में Hingot कहते हैं और लैटिन नाम Balanitis Aegyptiaca है।
ayurveda के मत अनुसार Hingot के गुणों की हम बात करें तो ये स्वाद में कड़वा, तीखा, गंधयुक्त, पचने में हल्का और गर्म प्रकृति का होता है। ये जहर को दूर करता है, पेट की कृमि मिटाता है और कफ का नाश करता है। पेट में होने वाला गुल्म इससे दूर होता है। ये न भरने वाले घावों को भरता है और सफ़ेद दाग को दूर करता है। इसके अलावा भूत बाधा और ग्रह पीड़ा को ये दूर करता है। तो दोस्तों, आज हम Hingot से होने वाले फायदे के बारे में ही बात करेंगे। Hingot मोटापा दूर करने की एक सबसे बड़ी और कारगर औषधि है। जो लोग मोटापा से परेशान हैं, इनके लिए Hingot एक चमत्कारिक जड़ी बूटी है। मोटापा दूर करने के लिए Hingot के फलों में से दवाई बनाई जाती है। ये दवाई इस प्रकार से बनती है। इसके लिए Hingot के फलों को इकट्ठा करें और ऊपर जो गुद्दा होता है इसे दूर करके बीज निकाले। ये गुठली बेहद सख्त होती है, बड़ी मेहनत से इसे तोड़ा जाता है। इसमें जो गिरी निकलती है इसे खोज कर अपने पास रख ले। अब इस गिरी की छोटी-छोटी चने के आकार वाली गोलियां बनाकर रखे। इस गोली को मटके के पानी के साथ रोज सुबह उठकर खाली पेट पी जाए। ऐसा लगातार पंद्रह दिनों तक करते रहने से चाहे कैसा भी मोटापा क्यों ना हो, बर्फ की तरह पिघल जाएगा। मोटापा दूर करने का ये एक बेहतरीन और सरल प्रयोग है। इसे आम लोग भी आसानी से कर सकते हैं और लाभ ले सकते हैं। अब जानते हैं Hingot के कुछ और औषधीय फायदे के बारे में। Hingot का फल त्वचा रोगों की सबसे कारगर औषधि है। Hingot फल के गुद्दे को सुहागा के साथ मिलाकर एक लेप बनाए। उस लेप को प्रभावित त्वचा पर लगाने से कई प्रकार के त्वचा विकार शांत होते हैं, दूर होते हैं। इसके अलावा इस फल की मज्जा को पानी के साथ मिलाकर चेहरे पर लेप लगाने से चेहरे की झाइयाँ दूर होती है और चेहरा खिल उठता है। यही नहीं दोस्तों, ये गुद्दा कील मुहासे को भी दूर कर देता है। पागल कुत्ते के काटने पर इसकी छाल का प्रयोग किया जाता है। कुत्ते के काटने पर पहले गुड़ खिलाया जाता है और इसके बाद Hingot की छाल का चूर्ण छाछ के साथ मिलाकर पिलाया जाता है। इससे पागल कुत्ते का जहर नष्ट होता है। Hingot का उपयोग खांसी और दमा में भी किया जाता है। श्वास, दमा और खांसी की समस्या होने पर इसके फलों के गुद्दे के साथ छोटी पीपली का चूर्ण मिलाकर छोटी-छोटी गोलियां बना ले। इस गोली को गुनगुने पानी के साथ देते रहने से कुछ ही दिनों में जबरदस्त फायदा महसूस होता है। तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। vidio पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले vidio में फिर एक नई जानकारी के साथ।